हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? I hope अच्छे होंगे। ये देखिए, आज हमने घर पे बहुत ही आसान रेसिपी बनाकर तैयार किया है। ये बहुत ही मीठा अच्छा लगता है खाने में। एक बार इसे ज़रूर ट्राई करिए। आप दीपावली में इसे ज़रूर बनाइए, लोगों को बहुत पसंद आएगा। यहाँ पर हमने अपने पेन में एक लीटर दूध लिया है और एक कटोरा मिल्क पाउडर। और जिस कटोरे से हमने मिल्क पाउडर लिया था, उसी कटोरे से हमें नारियल को कद्दूकस कर लिया था, उसे भी डाल देते हैं। डालकर इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। मिक्स, हमें मिक्स करना है कि इसमें थोड़े बहुत गुठलियाँ ना रह जाए, अच्छी तरह से ये मिक्स हो जाए। हमें इसे ध्यान रखना है और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये मिक्स हो चुका है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने गैस को ऑन नहीं किया था। अब हम गैस को ऑन करके इसे थोड़ी देर पकाएंगे। हमें बीच इसे चलाते रहना है, तभी न तो ये थोड़ा बहुत जल जाएगा। हमें बीच बीच में इसलिए चलाएंगे कि ये नीचे पेन में हमारे पकड़े ना और ये अच्छी तरह से हो जाए। ये आप देख सकते हैं थोड़ा बबल आ गया है। अब इसमें हम यहाँ पर घी को गर्मा कर डाल दिए हैं। घी डालने से ये सॉफ्ट हो जाता है और नरम बहुत ही अच्छा लगता है ये खाने में। तब आप घी ना रहे तो रिफाइंड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब इसे अच्छी तरह से हम उबाल लेंगे। आप देख सकते हैं ये उबल चुका है थोड़ा। अब इसमें हम जिस कटोरे से मिल्क पाउडर लिया था उसी कटोरे से हमें चीनी को ऐड कर देना है। अब यहाँ पर चीनी को भी अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। ये बहुत ही अच्छा बनता है। आप इसे घर पे ट्राई करिए, बहुत ही अच्छा बनेगा। अगर ये रेसिपी आपको हमारी अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक ज़रूर कीजिएगा और लोगों को शेयर भी कीजिए। आप घर पे लेकिन एक बार ज़रूर ट्राई करिए। आप घर पे अगर ट्राई करेंगे तो जिसको भी खिलाएंगे वो ज़रूर आपकी ये रेसिपी पूछेगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये थोड़ा सूख गया है। अब इसी प्रकार से हमें और सुखाकर थोड़ा हमें एक सॉफ्ट डो तैयार करना है। आटे की लोई जैसे होती है एकदम वैसे ही तैयार करना है। ऐसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। हमें गैस को हाफ कर लेना है वरना ये जल जाएगा। अब इसे हम चेक कर, करने के लिए आपको बता देंगे। थोड़ा सा आप किसी चम्मच में लेकर हाथ से थोड़ा मसलेंगे तो ये अगर गोलाकार हो जाएगा तो आपको ये पता चल जाएगा कि ये हमारा डो हो, तैयार हो चुका है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हो चुका है। अब इसे हम ठंडा करके बीच-बीच में काट लेंगे अपने हिसाब से, जैसे आपका डो हो। अब आधा हम निकाल दिए हैं, आधा में हम कलर डाल दे सकते, डाल देते हैं। आप कोई सा भी कलर ले सकते हैं जैसे आपको पसंद हो। यहाँ पर हमने ऑरेंज फ्लेवर का लिया है। आपका जो पसंद हो जो कलर वो डाल सकते हैं। ऐसे भी हम अच्छी तरह से मसल देंगे कि ये अच्छी तरह से रंग सारे डो में तैयार हो जाए। यहाँ पर हमें थोड़ा सा रिफाइन यूज करके हाथ में इसे हमें एक लोई कर लेना है अच्छी तरह से। उसी तरह से हमें सफ़ेद वाले को भी कर लेना है।
अब यहाँ पर हमने एक कटोरे लिए है, इसमें टिश्यू पेपर लगाकर अच्छी तरह से रिफाइन ऑयल लगा दिया है। अब इसमें हम अपने ये डो को डाल देंगे और अच्छी तरह से इसे हम चारों तरफ़ से फैला लेंगे। हमें हल्के हाथ से डैब डैब करके इसे अच्छी तरह से चारों तरफ़ फैला लेना है। उसी प्रकार हमें लाल वाले को भी कर देना है। अब यहाँ पर देख ही सकते हैं, ये दोनों कलर कितना ही अच्छा लग रहा है अभी से ही। इसे खाने में बहुत अच्छा लगता है। ये आपके बस किचन के ही सामान से ही बन जाता है, आपको बाहर से कुछ नहीं लेकर आना है। अब इसे हम दो तीन घंटे के लिए फ्रिज में रख देते हैं ढककर। आप यहाँ पर देख सकते हैं अपना किनारी छोड़ चुका है। अब इसे हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। हल्का डैब डैब करके ये आराम से निकल जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कितने आराम से निकल गया। अब इसके हम टिश्यू पेपर इसके ऊपर से निकाल लेते हैं। यहाँ पर देखिए टिश्यू पेपर भी कितने आराम से निकल गया। अब इसे हम काट लेंगे। आप अपने हिसाब से काट सकते हैं, लेकिन आप केक केक का शेप दीजिए, बहुत ही अच्छा तब लगेगा। यहाँ पर हमने केक का ही शेप दिया है। इसे हमें केक के शेप में काट लेना है अच्छी तरह से। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिए घर में। इसे हम आपको दिखा देते हैं, ये कितना सॉफ्ट हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट हुआ है। ये तोड़ने से कितनी अच्छी से आराम से टूट जा रहा है। बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। एक बार हम आपको फिर से दिखा दे रहे हैं, ये देखिए। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.